Hello Everyone, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और ये जो वीडियो है हमारा पार्ट टू है Evans tries an O level का, जो कि लिखा गया है बाय कॉलिन डेक्स्टर के बारे में। इससे पहले मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ जिसके अंदर मैंने आप लोगों को समरी के बारे में बताया था। अब पॉइंट्स टू रिमेंबर भी पढ़ लेते हैं। तो पहला पॉइंट ये कहता है कि Evans seek permission to appear on O level German exam from the jail. यानी इवांस कहता है कि मुझे परमिशन चाहिए कि मैं जर्मन भाषा के ओ लेवल का एग्जाम दे सकूं। He is granted permission as he is a young and amiable boy person, यानी कि वो यंग था और वो टैलेंटेड था, इसीलिए उसको परमिशन दे भी गई दी गई कि शायद ये इच्छुक हो, हालांकि सबको शक था इसके ऊपर। He is called Evans the Break as he has escaped from the jail thrice, यानी वो तीन बार जेल तोड़ के भाग चुका था, इसीलिए उसे इवांस द ब्रेक के नाम से जाना जाता था। हालांकि thorough thorough checking is done before and on the day of the examination, यानी जिस दिन एग्जाम था और उससे एक दिन पहले उसके सेल को पूरी तरीके से चेक किया जाता है, क्योंकि सेल के अंदर ही एग्जाम होना था। Evans seek permission to put on his hat which is lucky charm for him, यानी इवांस कहता है कि ये हैट जो है मेरे लिए लकी चार्म है, इसीलिए प्लीज इसे मेरे पास ही रहने दीजिए, मुझे लगाने दीजिए इसे। हालांकि हम लोगों को पता है, हमने पढ़ा हुआ है समरी के अंदर कि वो ये नहीं चाहता था कि जेलर जो है उसके कटे हुए बाल देखे, इसीलिए वो ये पहनता है। On the day of examination his invigilator Reverend Stuart McLeary जो है वो अराइव्ड होते हैं शेड्यूल्ड टाइम पे। अब देखो शेड्यूल्ड बोलो या स्केड्यूल्ड बोलो, ये सिर्फ आपका अमेरिकन और ब्रिटिश एक्सेंट का फर्क है, स्पेलिंग से कोई लेना देना नहीं है। शेड्यूल्ड और स्केड्यूल्ड दोनों चलेगा। और हमने नाम पढ़ा था Rev dot S dot McLeary, तो यही उसका पूरा नाम क्या है, रेवे, रेवरेंड स्टुअर्ट मैकलेरी, जो उसके इन्विजिलेटर थे और खुद फादर भी थे, वो सही टाइम पर आ जाते हैं एग्जाम लेने के। McLeary was in long black overcoat and a shallow cornered clerical hat, यानी उन्होंने एक कलरकियल हैट पहनी हुई थी और एक ब्लैक ओवरकोट पहना हुआ था। ठीक है। Examination was conducted inside the cell under the strict care of vigil of and vigil of Stephenson and Jackson, यानी स्टीफेंसन और जैक्सन की कड़ी निगरानी में पेपर लिया जा रहा था। McLeary was checked thoroughly before entering the cell, हमने ये भी पढ़ा हुआ है कि मैकलेरी को भी पूरी तरीके से चेक किया गया था। वो अपने साथ एक टायर ट्यूब भी लेके आया हुआ था जिसके ऊपर वो बैठता, लेकिन उसके अंदर पिग्स ब्लड था। उस ब्लड का यूज कहाँ होगा मैं अभी आपको बता दूंगा। Jackson ensured all safety measure so that Evans could not escape. Jackson बिल्कुल नहीं चाहता था कि इवांस एक बार फिर से जेल तोड़े, इसीलिए वो जो है पूरी निगरानी रखता है, पूरा ध्यान रखता है। Exam started a bit late at 9:40 AM. The assistant secretary informed that there was a correction slip to be kept in the package. यानी कि एग्जामिनेशन के जो असिस्टेंट सेक्रेटरी होते हैं वो कहते हैं कि भैया एक करेक्शन स्लिप है वो पैकेट के अंदर नहीं रखी गई है। पैकेट यानी कि वो जो ब्राउन ब्रीफकेस लेकर के आता है मैकलेरी, उसके अंदर नहीं रखी गई है, तो प्लीज़ इसको उसके अंदर रख लीजिए। इसीलिए दस मिनट लेट जो है वो एग्जाम चालू होता है किसका, आ, हमारे इवांस का। ठीक है।
नेक्स्ट क्या है कि Stephen peeped through the hole at the interval of one और मिनट और सो, यानी एक डेढ़ मिनट के अंतर पर स्टीफन जो है बार बार खिड़की से अंदर देखता कि भैया सेल में सब कुछ सही तो है। Evans asked for a blanket, Evans एक कहता कि मुझे कंबल दे दो। स्टीफन सोचता शायद ठंड लग रही है इसलिए मांग रहा होगा, बट हमने पढ़ा हुआ है कि वो इसलिए मांगता ताकि वो अंदर ही अंदर कपड़े चेंज कर सके, ठीक है। After the paper was over Stephen drop McLeary to the main gate, यानी स्टीफन जो है खुद मैकलेरी को गेट पर छोड़ करके आता है। अब हमने यहाँ पर पढ़ा हुआ है कि मैकलेरी जो है, मैं आपको पहले से फिर से बता दे रहा हूँ कि जो ओरिजिनल मैकलेरी था वो तो कभी घर से बाहर आया ही नहीं अपने, उसे तो उसके घर पे ही बांध के रख दिया गया था। इवांस का एक दोस्त जो मैकलेरी के कपड़े पहन करके आ गया था और अंदर आके उसने इवांस के साथ जगह चेंज नहीं की थी, सिर्फ उसने कपड़े चेंज किए थे। तो जब वो बाहर गया तो लोगों को ऐसा लगा कि इवांस जो है वो मैकलेरी बन के बाहर चला गया, बट ऐसा कभी हुआ ही नहीं। जो मैकलेरी बन के आया था वही पर्सन बाहर गया था। इवांस जो है वो मैकलेरी वाले कपड़े पहन करके कमरे के अंदर था, और वो जो मैंने आपको बताया था ट्यूब जिसके अंदर पिग्स ब्लड था, वो ब्लड उसने अपने चेहरे पर लगा लिया था, ठीक है। तो ये याद रखना आप। When he peeped into the Evans cell he was shocked to see McLeary bleeding there, यानी जब वो अंदर आया और उसने देखा तो उसने देखा कि मैकलेरी को खून में लथपथ पड़ा हुआ है, तो उसे लगा इवांस बाहर भाग गया है। बट मैंने आपको क्या बताया, जो नीचे गिरा हुआ था वही असली इवांस था। मैकलेरी बन के जो बाहर आया था वो तो सिर्फ कपड़े बदल के चला गया था, जगह नहीं बदली थी उसने। McLeary told him that he knew about the whereabouts of Evans, यानी मैकलेरी ने बोला कि मुझे पता है कि इवांस कहाँ गया होगा। Jackson rushed to the spot of Newsbury, Jackson जो है न्यूज़बरी की जगह पे जाता है, क्योंकि हमने पढ़ा है कि गवर्नर खुद आते हैं, वो एक एक करके पेपर को देखते हैं और डिजाइन से चेक करते हैं और उन्हें पता चलता है जर्मन में लिखा हुआ कि वो न्यूज़बरी जाने वाला है। इवांस हैज इम्पर्सनेटेड मैकलेरी, यानी कि इवांस, सबको लग रहा था कि इवांस जो है मैकलेरी बन के बाहर चला गया, बट नहीं, एक्चुअली जो है मैकलेरी जो था वही, वो कभी आया ही नहीं, जो बंदा अंदर आया था वही बाहर गया था, और इवांस जो है वो मैकलेरी बन गया और उसके थ्रू उसे हॉस्पिटल जाने का मौका मिल गया खुद पुलिस की गाड़ी में। हालांकि 19 जो पॉइंट है उसके अंदर ये बोला गया है कि गवर्नर जो है उसे गोल्डन लायन होटल के अंदर पकड़ लेता है कमरे के कमरे में, उसके बाद उसको हथकड़ी लगा करके जेल जाने वाली गाड़ी में बिठा देते हैं। लेकिन जेल जाने वाली जो गाड़ी होती है उसके अंदर जो है, और गवर्नर उसे बताता भी है कि मेरे को इस बारे में किससे पता चला, वो जो करेक्शन स्लिप थी मुझे उससे पता चला कि तू यहाँ पर मिलेगा। लेकिन जिस जेल वाली गाड़ी में उसे बिठाया जाता है उस जेल वाली गाड़ी में पुलिस के कपड़े में इसके ही दोस्त बैठे होते हैं, इवांस के ही दोस्त बैठे हुए होते हैं। वो लोग हंसते हैं, इसकी हथकड़ी खोलते हैं और चले जाते हैं, और इसी तरह ये स्टोरी खत्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स इसके साथ ही आपके vistas के मैंने सारे चैप्टर कंप्लीट करवा दिए हैं। कुछ जो मैंने पिछले साल वीडियो बनाए थे उसमें मैं खड़े होकर के बोल रहा था, वो English में मैंने समरी बनाई हुई है। बाकी के जो वीडियोज़ हैं जो मैंने इस साल बनाए हैं उसके अंदर मैंने आपके Support material के Key points और समरीज वगैरह को दिखाया है। I hope आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, ठीक है, और लाइक भी कीजिए। और आप बताइए, और फ्लेमिंगो की भी मैं इसी तरीके से एक पूरी की पूरी सीरीज़ लेकर के आऊँगा Support material वाली। जो चैप्टर आपके इस साल नहीं आ रहे, प्लीज़ आप उन पर टाइम वेस्ट मत करना। जो जो इस साल आने वाले सिर्फ उन्हीं चैप्टर के आप वीडियोस देखना। Okay, so I hope for you get all great marks. So all the best, stay safe and thank you for your time.